हेलो फ्रेंट्स वालकम डो माई योट्यूब चनल तो फ्रेंट्स फाइनली इंडेन कोस्ट गार्ड के अंडर जो आपकी यांतरिक 2nd by 2020 के अफिशल नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे फ्रेंट्स कोस्ट गार्ड के अफिशल वेबसेट पे अप्लोड हो चुकी है जिन्ने स्ट्वनिस ने भी अपना जो डिपलामा है फ्रेंट्स हैं इंचिनडेरिंग में कर रखा है डिफरिंट डिफरिंट ब्रन्स इसके अंडर जो कि हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे वो सब भी कैंडिट्सस केंडर आर्लेन फार्म को अप्लाइट कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छमों का यहाँ पर डिप्लामा होल्डर्स के लिए एक्सिलेंट अपर्चुनिटी रहेगी एज यांतरिक फ्रेंट से इंडियन कोस्ट गार्ड में जुड़ने के लिए तो फ्रेंट से इस वीडियो में हम कंप्लेट डिसकस करेंगे जो eligible candidates रहेंगे वो कबसे फ्रेंट से यांतरिक second by 2020 के अंडर online firm को apply कर सकेंगे और उसके बाद friends हम discuss करेंगे आपका detailed में education और age का criteria फ्रेंट से क्या रहेगा क्योंकि जो आपकी यहाँ पर qualification रहेगी उसमें आपकी कम से कम percentage होनी चीए तो ही आप scanner firm को apply कर पाएंगे और जो फ्रेंट से reserved category से belong करते हैं उनको यहाँ पर relaxation percentage में भी रहेगी और age में भी फ्रेंट से relaxation रहेगी SC, SQ और OBC वाले students के लिए उसके बाद friends हम discuss करेंगे कि आपका जो selection process है जिसमें आपका return examination, physically, fitness test, initial medical examination आपका रहता है final medical examination आता है तो different different जो आपकी stages रहती है selection process scanner वो भी friends हम इस वीडियो में discuss करेंगे और जो written examination में आपका जो admit card आएगा वो आपका किसके basis पे आएगा complete जो friends आपकी doubts हैं वो हम इस वीडियो में अच्छे तरीके से discuss करेंगे आपका fitness test में क्या conduct होगा आपके physical standards क्या होनी चाहिए height कितनी होनी चाहिए chest कितनी होनी चाहिए यां तरीक second by 2020 की जो official notification of friends वो यहाँ पर open हो चुकी है और इसके अंडर जो eligible candidates रहेंगे 16 March 2020 से friends इसके online farm फिलोना शुरू हो जाएंगे आप इसके अंडर 16 March 2020 से farm को fill up कर सकते हैं और 22 March 2020 को friends आपकी last date रहेगी इसके अंडर farm को apply करने के लिए तो diploma holder के लिए friends बहुत ही excellent opportunity friends रहेगी Indian coast guard में जूडने के लिए as a यां तरीक तो सबसे पहले हम यहाँ पर discuss कर लेते हैं कि आपका education का क्या criteria रहेगा तो इसके अंडर friends से सिर्फ और सिर्फ और Indian male candidate ही friends eligible रहेंगे तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं friends यहाँ पर आपकी जो education है आपकी दसमी पास होनी चाहिए उसके बाद जो आप डिपलामा अपना करते हो तो डिपलामा आपका electrical या फिर mechanical या फिर electronics या फिर telecommunication में friends होना चाहिए केवल इनी ब्रांचिस में आपने डिपलामा किया होना चाहिए तो ही आप यहाँ जो अपने डिपलामा करने के लिए और आपने जो अपने डिपलामा कर रखा है complete या आपके सभी semester के percentage को मिला के 60 percentage friends से कम से कम होना चाहिए अगर आप journal category economically weaker section या फिर OBC से belong करते हैं और यदि friends आप SCST candidate है तो आपको यहाँ पर 5% की relaxation रहेगी याने के यदि आपके percentage 55% भी है तो भी आप यहाँ पर eligible रहेंगे फार्म को apply करने के लिए उसके बाद जो outstanding sports person है उनके लिए भी यहाँ पर 5% की relaxation रहेगी उसके बाद friends आप यहाँ पर age का criteria देख सकते हैं कम से कम आपकी जो age है 18 साल होनी चाहिए और maximum आपकी जो age है 22 साल से above friends से नहीं होनी चाहिए आपका जो data बरता है 1 अगस्ते 1998 से लेके 31 जुलाई 2002 से तक friends सो होना चाहिए इन दोनों dates के बीच में या फिर इन दोनों dates पे अगर आपका data बत्फॉल कर रहा है तो आप यहाँ पर eligible रहेंगे फार्म को apply करने के लिए और अपर age relaxation के लिए जो सुन से SCST category से बिलोंग करते हैं उनको 5 साल तक का age relaxation रहेगा याने के SCST वाले candidate यहाँ पे 27 years तक के इसके अंडर फार्म को apply कर सकते हैं similarly OBC वालों को 3 साल तक का age relaxation का friends यहाँ पे रहेगा तोटल यहाँ पे OBC वाले 25 years तक के इसके अंडर फार्म को apply कर सकते हैं तोटल आप यहाँ पे approximately पोस्टे देख सकते हैं जो आपकी यांतरिक 2nd by 2020 के अंडर फ्रेंट से रहेंगी तो 37 पोस्टे आपकी यहाँ पे different different फ्रेंट से branches रहेंगी यह पोस्टे आपकी change भी कर सकती है आपकी यह जो पोस्टे यह increase भी कर सकते है decrease भी कर सकते हैं यह आपकी vacancy cable फ्रेंट से approximately रहेंगी तो similarly आप यहाँ पे mechanical, electrical और electronics और telecommunication का फ्रेंट से देख सकते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जब आपकी joining होगी basic पे आपका क्या रहेगा कितने आपको allowances रहेंगे और जब आप promote हो जाओगे उसके बाद आपका फ्रेंट से pay scale क्या रहेगा से बाद फ्रेंट से आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो selection process है वो आपका क्या रहेगा तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि selection process में total आपकी तीन stages रहेंगी तो सबसे पहली stage आपका return examination रहेगा उसके बाद आपका physically fitness टेस्ट रहेगा उसके बाद आपका initial medical examination फ्रेंट से रहेगा और initial medical examination में जो students fit हो जाएगे उसके बाद उन सबी candidate का फ्रेंट से final medical examination रहेगा तो सबसे पहली stage जो आपकी return examination की रहेगी जो कि आपका April 2020 में फ्रेंट से conductor हो सकता है तो उसके लिए जिन students को फ्रेंट से short list किया जाएगा maximum आपकी कितनी percentage diploma में आपने ले रखी है उसके basis पे फ्रेंट से आपको short list किया जाएगा return examination और PFT के लिए तो return examination का criteria मैंने आपको फ्रेंट से बता दिया कि किसके basis पे आपको बुलाया जाएगा जितनी higher percentage आपने अपने डिप्लामा में ले रखी है उतने जादा chances आपकी फ्रेंट से short list होने के रहेगे return examination के लिए तो यहाँ पे आप देख सकते जो आपका return examination रहेगा वो आपकी फ्रेंट से respective ब्रांच से रहेगा और साथ में उस return examination में आपको questions रहेगे journal knowledge से related, reasoning से related, आपके aptitude से related और English language से related उसके बाद जो सुन से return examination qualify कर जाएगे उन सभी candidate का फ्रेंट से physically fitness test conductor होगा तो physically fitness test में आपकी running रहेगे जो कि आपको 7 minute में complete करनी है 1.6 km यानि के 1 mile आपको 7 minute में फ्रेंट से running को complete करना है आपका PFT just qualify रहेगा आपको 7 minute के अंदर running complete करनी ही करनी है 7.1 नहीं हो सकता 7.2 नहीं हो सकता 6.8 हो सकता है 6.5 हो सकता है आप अब अबब नहीं जा सकते कम से कम जितने भी time में आप cover करना चाहो फ्रेंट से कर सकते हो इसमें आपको कोई भी marks नहीं मिलेंगे जस्ट आपको qualify करना है उसके बाद आपको 20 वहाँ पर उठक बैठक्स भी करने है और 10 push-ups भी आपको वहाँ पर करने है तो यह फ्रेंट आपको physically fitness test के अंडर आएगा जो कि आपका return examination के बाद फ्रेंट से conductor होगा आपकी जो selection है वह आपकी depend करेगी return test में आप कितने marks को obtain करते हो उसके बाद जो आपका initial medical examination, final medical examination के fitness के basis पे उसके बाद friends हम discuss कर लेता है कि आपके medical standards कह रहेंगे तो medical standards में आप देख सकते हैं आपकी height कितनी होने चाहिए, chest weight कितना होना चाहिए तो height आप यहाँ पे देख सकते हैं कम से कम, 157 cm आपकी height होने ही चाहिए तो ही आप इसके अंटर फार्म को apply कर पाएंगे और जो स्रेंट से tribal area या फिर hill area से belong करते हैं Central government के order के according जो आपको 5% के relaxation रहती है hill area और tribal area वाले students को friends हो यहाँ पे रहेगी सिर्फ और सिर्फ वो hill area और tribal area से जो स्रेंट से belong करते हैं उसके बाद friends आपका जो यहाँ पे chest का criteria रहेगा Chest आपकी proportion में रहेगी height पे कितनी आपकी height है उस हिसाब से आपकी chest होनी चाहिए और जितनी भी आपकी existing chest है वो आपकी expand करके कम से कम 5 cm की expansion होनी चाहिए आपकी height है उस हिसाब से आपका weight fence वहाँ पे measure किया जाएगा plus minus 10% आपका जो weight है वो acceptable रहेगा यानि करके 10% ज़ादा है criteria से यहाँ फिर 10% कम है तो वो आपका fence वहाँ पे acceptable रहेगा यह आपके fence medical standards रहेगे यदि आप यह fulfill करते हो तो ही आप यहाँ पे yantrik second by 2020 के under fence farm को apply कर पाएंगे तो fence यह था आपका complete yantrik second by 2020 की जो आपकी official notification डिकलर होई है official website पे उसके under आपका fence different different education का age का criteria क्या रहेगा selection process आपके किसके basis पर रहेगे कौन कौन सी आपकी stages रहेंगे वो हमने इस वीडियो में अच्छे तरीके से discuss कर लिया है तो मैंने आपको यहाँ पे physically fitness test तक बताया था कि physically fitness test तक आपका क्या रहेगा तो return examination physically fitness test आपका एक ही दिन conduct हो जाएगा जो students उसमें qualify हो जाएगे उन students को friend से initial medical examination के लिए बुला जाएगा और जो students से initial medical examination में fit हो जाएगे उन students को completely final medical examination के लिए friends से बुला जाएगा different different criteria's क्या रहेंगे selection क्या रहेंगे clarity के साथ हमने वीडियो में discuss किया है तो जैसे आपके online firm को apply करने का जो link है 16 मार्च 2020 को activate होता है official website पे तो next वीडियो में हम अच्छे तरीके से discuss करेंगे कि आप इसके अंडर online firm को कैसे शुरू से लेके last अपने mobile से fill up कर सकते हो photo को कैसे mobile से resize करके signature को कैसे mobile से resize करके complete firm को mobile से कैसे fill up कर सकते हो accuracy के साथ वो फैंस हम next वीडियो में discuss करेंगे जब इसके online firm को apply करने का फैंसे link activate होगा तो फैंसे यदि आपको इसके regarding कोई भी confusion है जो हम नहीं आप इस वीडियो में discuss किया एक बार फिर से मैं आपको यहाँ पर बोलूगा कि जो भी diploma holder students हैं अगर उन students ने engineering अपनी इस branch में कर रखिये तो बहुत ही अच्छा मोका फ्रेंट्स आपको यहाँ पर मिल रहा है यदि आप Coast Guard में अपना career as a young tip फ्रेंट्स बनाना जाते हैं Thank you friends